स्टूडेंट तो इससे पहले की वीडियो में हमने क्या देखा था? S N one S N two देखा था लैंथेनाइट एक्टिनाइड में अंतर डी और एफ़ ब्लॉक में अंतर। अब इसके बाद हम फोर्थ देखने वाले हैं एल्डिहाइड और कीटोन में अंतर। तो एल्डिहाइड और कीटोन में अंतर देखने से पहले मैं आपको बता दूँ, अगर आपने जो इससे पहले की वीडियो नहीं देखी है तो कमेंट बॉक्स में और इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है तो आप जाके वहाँ से उनको देख सकते हैं, ठीक है? क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब हमारा फोर्थ टॉपिक है ये एल्डिहाइड और कीटोन वाला। तो इसको हम लोग करने वाले हैं एल्डिहाइड और कीटोन में अंदर। और उसके लिए मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ, अगर आपको इससे आगे की सारी वीडियोस चाहिए है या फिर कोई भी डाउट है तो उसके लिए आप पहले कमेंट करें। और इसके अलावा आप इजी वे में चाहते हैं, जैसे कोई भी आपको कठिन लगता है, मैंने आपको इतने सारे बताया, आपको कोई भी अंतर कठिन लगते हैं तो आप बता सकते हैं कि इसको थोड़ा ईजी बताइए, है ना? तो वो कमेंट आप कर देना तो मैं आपको वो ज़रूर बताऊँगी। चलिए हम लोग देखते हैं एल्डिहाइड और कीटोन में अंतर। उससे पहले अगर आप में से कोई भी चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मुझे पता है अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, ठीक है? तो सब्सक्राइब ज़रूर करना है ना। चलिए एल्डिहाइड और कीटोन में अंतर देखें तो सबसे फ़र्स्ट देखते हैं हम। सबसे पहले हम गुण पे देखेंगे, गुण क्या है हमारा ऑक्सीकरण। गुण क्या है ऑक्सीकरण। ऑक्सीकरण के बेस पे अगर हम देखें तो एल्डिहाइड ऑक्सीकरण की क्रिया द्वारा अम्लों में आसानी से ऑक्सीकृत हो जाता है और जो कीटोन होता है, कीटोन ऑक्सीकरण की क्रिया द्वारा कम परमाणु वाले अम्लों में ऑक्सीकृत होते हैं। अपचयन जो है आपका, अपचयन के आधार पर देखेंगे तो यह अपचयन की क्रिया से प्राथमिक एल्कोहल देता है, ठीक है। ये क्या देता है हमें? प्राथमिक एल्कोहल। और अपचयन की अभिक्रिया से यह द्वितीयक एल्कोहल देता है। अगर आपको एल्कोहल के बारे में जानना आपको नहीं पता प्राथमिक एल्कोहल क्या होता है, द्वितीयक एल्कोहल क्या होता है, तो कमेंट बॉक्स में आप एक बार बता दीजिए, मैं आपको बता दूंगी। क्योंकि एक्चुअल में क्या है, मैंने इसका वीडियो बना दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप कमेंट में एक बार बताइए, मैं आपको लिंक सेंड कर दूंगी, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। चलिए मैंने तीनों एल्कोहल के बारे में बताया उसमें। अब इसके बाद है और आगे हम देखते हैं, अब यहाँ पे फेहलिंग विधि क्या, विधि की क्रिया के साथ अगर हम देखें तो ये कैसे होता है इसको देखते हैं। इसमें होता क्या है कि जो है यह क्रिया करके जो है क्यूपस ऑक्साइड का लाल अवक्षेप देता है, कह सकते हैं लाल अवक्षेप जो क्यूपस के साथ, क्या क्यूपस ऑक्साइड के साथ क्रिया करता है, और इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता कीटोन में, ठीक है। इसके बाद आप टॉलिक टॉलन अभिक्रमक जो होता है, ठीक है, टॉलन अभिक्रमक से तो यह क्रिया करके रजत दर्पण बना बनाते हैं। क्या बनाता है? रजत दर्पण। और ये कोई मतलब इसमें परिवर्तन नहीं होता है कीटोन में, तो बहुत ही ईजी अंतर है ये ना। इसके बाद है क्रिया जो है हमारी होती है सिफ बेस परीक्षण, आपने देखा होगा सिफ बेस है ना। तो क्रिया सिफ बेस परीक्षण पे क्या होता है कि यह क्रिया करके अपचयित हो जाते हैं और इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इजी है, ठीक है, मतलब इसमें तीनों में कोई परिवर्तन नहीं है, लेकिन आपको इसमें एक थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। आपको ये फेहलिंग विधि याद रखनी पड़ेगी, टॉलन अभिक्रमक से, और जो आपकी सिर्फ बेस है, सिर्फ बेस परीक्षण, उसको याद करना पड़ेगा। ये तीन आपने याद किए तो इसमें जो जो होता है वो आपको करना पड़ेगा एल्डिहाइड में, और इसके बाद जो कीटोन है उसमें कोई परिवर्तन नहीं है, और बाकी दो आपको ही पहले याद करने पड़ेंगे, ऑक्सीजन और अपचयन।
तो यहाँ से आप स्क्रीन शॉट इसका कर लीजिए, ठीक है, ताकि आप लोगों को कोई बात में प्रॉब्लम ना हो। कोई प्रॉब्लम होती है तो कमेंट बॉक्स में बताना ज़रूर है। एंड मिलते अगली वीडियो में। और ये जो सब मैं आपको बता रही हूँ इम्पोर्टेंट ही है, तो आपको अब अदर सब्जेक्ट जो भी है, जैसे भी आपको चाहिए या आपके मन में जो भी डाउट है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। थैंक यू सो मच, मिलते अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग सारे वीडियोस ज़रूर देखें, ठीक है। मैंने कमेंट बॉक्स में एंड डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। थैंक यू सो मच, मिलते अगली वीडियो में, और सब्सक्राइब जरूर कर लेना है चैनल को। Thank you.